हमारे पास Fourier series के बारे में बात कर रहे हैं और इसमें अर्धपरास की बात करेंगे। अभी तक हमने जो फंक्शंस किए थे उस फंक्शंस में x जो है वो माइनस पाई से प्लस पाई के बीच में डिफाइंड था, लेकिन अब जो पार्ट करेंगे उसमें एफ एक्स जो है वो जीरो से पाई के बीच में परिभाषित होगा, यानी आधा परास हो गया। वहां पे माइनस पाई से प्लस पाई दो पाई का अंतर था, यहाँ पे जीरो से पाई यानी पाई का अंतर आ रहा है। तो अगर कोई भी फंक्शन जीरो से पाई के बीच में आधे परास में या हाफ रेंज में हमारे पास डिफाइंड किया गया हो तो उसमें दो प्रकार की Fourier series निकलेगी। पहला पार्ट आएगा कोसाइन सीरीज। कोसाइन सीरीज का मतलब कोस की श्रेणी बनाना, कोसाइन श्रेणी बनाना। इस कोसाइन श्रेणी के अंदर हम सिर्फ ए जीरो और ए एन का मान ज्ञात करेंगे। ए जीरो का मान निकालने का सूत्र दो बटे पाई जीरो से pi a n f x d x, इसका उपयोग किया जाएगा। और ए एन की वैल्यू निकालने के लिए वन अपॉन पाई जीरो से pi f x cos of n x d x का उपयोग करते हुए हम ए जीरो और ए एन का मान निकालेंगे। अब अगर Fourier series ज्ञात करनी है यानी एफ एक्स ज्ञात करना है या कोसाइन श्रेणी ज्ञात करनी है तो उसके लिए सूत्र वही रह जाएगा, a zero plus n is equal to one to infinity a n cos of n x. इस सूत्र का उपयोग करते हुए हम कोसाइन श्रेणी ज्ञात करेंगे। कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, पिछला जो सूत्र किया था उसी प्रकार का है। समफलन या विषमफलन के अनुसार परिभाषित किए थे तो ए जीरो और ए एन के मान यही आए थे। लेकिन अब हम जो बात कर रहे हैं वो हाफ रेंज की बात कर रहे हैं, अर्धपरास की बात कर रहे हैं। और अर्धपरास के अंदर जब हम काम में लेंगे तो कोसाइन सीरीज को इस फॉर्म में लिखेंगे। ये सूत्र रहेंगे कोसाइन श्रेणी ज्ञात करने के लिए। इसी प्रकार दूसरा पार्ट आता है साइन श्रेणी, साइन सीरीज। साइन सीरीज के लिए सिर्फ बी एन का मान निकलेगा और बी एन के लिए जो सूत्र होगा एक बटे पाई जीरो से pi f x sine of n x d x, इस सूत्र का उपयोग करेंगे इस बार हम। और जब Fourier series बनाएंगे साइन श्रेणी की, वो हमारे पास n equals to one to infinity b n into sine n x से रिप्रेजेंट किया जाएगा। इसकी सहायता से हम साइन श्रेणी ज्ञात करेंगे। ये हाफ रेंज के लिए ये दो पार्ट रहेंगे जिनका बार बार यूज किया जाएगा। उसके बाद में आता है हमारे पास अगर जो परास है फूरियर श्रेणी के ही कुछ डिफरेंट पार्ट्स हैं, डिफरेंट रूल्स हैं, जिनमें फर्स्ट पार्ट हम करेंगे अब। यदि अंतराल जो है x F x एक फंक्शन दिया हुआ है जो कि जीरो और दो पाई के मध्य परिभाषित हो, X की वैल्यू जो आ रही है वो जीरो और दो पाई अंतराल में है। अगर जीरो और दो पाई अंतराल में परिभाषित है तो Fourier series तो वही रहनी है इस बार। अगर कोसाइन और साइन श्रेणी कहता है तो उसके अनुसार बदल देंगे, लेकिन अगर साइन और कोसाइन श्रेणी नहीं कहता है तो Fourier series में कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। Fourier series वो की वही रहेगी हमारे पास और सूत्र भी वही रहेगा जो ए ज़ीरो और ए एन का निकालने का पहले किया था हमने। हमने पहले क्या किया था इसमें Fourier series में, पहला पार्ट था एक बटे दो पाई, एक बटे पाई, यहाँ जीरो से दो पाई हो जाएगा एफ एक्स डी एक्स। फिर ए एन के लिए सूत्र था एक बटे दो पाई जीरो से दो pi f x cos of n x d x, और फिर बी एन के लिए सूत्र था एक बटे दो पाई जीरो से दो pi f x sine n x d x. इन सूत्रों का उपयोग करते हुए हम ए ज़ीरो, ए एन और बी एन को परिभाषित करेंगे। यानी लगभग वही है, लिमिट चेंज हो गई और कोई ज़्यादा परिवर्तन नहीं हुआ। यहाँ पे इसमें शायद एक बटे दो पाई इसमें था और इनमें एक बटे पाई और एक बटे पाई था। ये हमारे पास परिवर्तन थोड़ा सा हो सकता है इसमें, एक बटे दो पाई, उसमें शायद एक बटे पाई था, इसमें एक बटे दो पाई हो जाएगा। उसमें एक बटे दो पाई था तो एक बटे पाई आ जाएगा दोनों में। और इस प्रकार से हम ए जीरो ए एन के बी एन के मान निकाल के उसमें सीरीज में पुट करेंगे, Fourier series बन जाएगी। डिफरेंट डिफरेंट इंटरवल हैं जिनमें हम Fourier series बनाएंगे। अभी तक हमने जो किए थे वो माइनस पाई से प्लस पाई था फिक्स, लेकिन अब हमारे पास जो आएगा वो माइनस पाई से प्लस पाई ना होकर जीरो से दो पाई, माइनस एल से प्लस एल आ जाए। एक और पार्ट इसमें, अगर एफ एक्स जो है वो माइनस एल से प्लस एल के बीच में परिभाषित हो, माइनस एल से प्लस एल के बीच में परिभाषित होने पर एक तो Fourier series में परिवर्तन होगा, A zero plus sigma n equals to one to infinity a n cos of, यहाँ पे एन एक्स था उसके साथ पाई बटे एल और आ जाएगा अभी, plus b n sine n x के साथ पाई बटे एल आ जाएगा, यानी पाई बटे एल का और एन एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगर माइनस पाई से प्लस पाई ना देकर माइनस एल से प्लस एल के बीच में परिभाषित किया गया हो तो। इसी में अब ए जीरो निकालने का सूत्र भी बदल जाएगा। ए जीरो के लिए आ जाएगा one upon two L minus L से plus L f x d x, ए एन का सूत्र बन जाएगा एक बटे एल माइनस एल से plus L f x cos of n pi x upon L d x, और बी एन का सूत्र बन जाएगा एक बटे एल माइनस एल से plus L f x sine n pi x upon L d x. यानी पाई बटे एल और एक्स्ट्रा आ गया इसमें, वहाँ पे पाई बटे एल ना होकर पाई बटे पाई था जिसके कारण एक बन जाता था, उसका उपयोग नहीं कर रहे थे। लिख लीजिए। जैसे हमने लास्ट फार्मूला किया है कि फंक्शन जो है वो माइनस एल से प्लस एल में डिफाइंड हो, तो उस कंडीशन में हमारे पास जो Fourier series है वो f x is equal to परिभाषित की थी, जिसमें a zero a n b n के सूत्र किए थे। उसी में अर्धपरास में आ जाता है कि अगर फंक्शन एफ एक्स इंटरवल जीरो से एल में डिफाइंड कर दिया जाए तो उस कंडीशन में फिर से वही पार्ट है, वो पूछा जाएगा कोसाइन श्रेणी पूछा जाए या आ, हमारे पास साइन श्रेणी पूछी है उसने। अगर कोसाइन श्रेणी पूछी है तो एफ एक्स का मान a zero plus sigma n equals to one to infinite a n cos of n x से लिखेंगे, लेकिन n pi x upon L बनेगा यहाँ पे क्योंकि जीरो से एल में परिभाषित है। और अगर वो साइन श्रेणी पूछता है तो साइन श्रेणी के अंदर या साइन सीरीज के अंदर हमारे पास जो टॉपिक रहेगा उसमें f x is equal to sigma n equals to one to infinite b n sine of n pi x upon L के रूप में परिभाषित रहेगा। यहाँ ए जीरो का मान निकालने के लिए सूत्र रहेगा एक बटे एल जीरो से L f x d x, और ए एन का सूत्र दो बटे एल जीरो से L f x cos of n pi x upon L d x, जबकि बी एन के लिए सूत्र रहेगा दो बटे एल जीरो से L f x sine of n pi x upon L d x. यानी कोई ज़्यादा अंतर नहीं आ रहा। अगर हम इसको चेंज कर दें, माइनस एल से प्लस एल दिया हुआ है तो जीरो से हमने वो पढ़ा था टू टाइम्स करके जीरो से एल लिख सकते हैं, इसका टू टाइम्स करके हाफ रास में चेंज किया गया, इसका टू टाइम्स करके हाफ रास में चेंज किया और इसको भी टू टाइम्स करके हाफ रास में चेंज किया, यानी जीरो से एल में चेंज कर दिया। पर वहाँ पे हमने ये टॉपिक किया था इवन फंक्शन और ऑड फंक्शन के लिए, यहाँ पे इवन ऑड को नहीं देखना। यहाँ पे अगर वो कहता है कोसाइन श्रेणी निकालो तो ये मान निकालने हैं हमें, और अगर साइन श्रेणी निकालो तो ये मान निकालने हैं। अगर नॉर्मल कह देता है हाफ रास के लिए Fourier series ज्ञात कीजिए तो वहाँ पे कोसाइन और साइन दोनों पार्ट एक साथ हो जाएंगे, यानी ये दोनों ए जीरो ए एन और बी एन के मान निकाल के इस पार्ट में रख देंगे तो Fourier series बन जाएगी हमारी पूरी की पूरी।
अब नाम जैसे दिया होगा उसके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। फूरियर कोसाइन श्रेणी का है या फूरियर साइन श्रेणी का है या ओनली Fourier series का है। Fourier series ये होगी पूरी की पूरी, फूरियर कोसाइन ये होगा और फूरियर साइन ये होगा। इनके अनुसार हम परिवर्तन करेंगे। इसी में अगर इंटरवल जो है वो हमारे पास ए से बी आ जाए, अभी तक तो था upper limit lower limit almost same थे, उसके बाद में हमने चेंजेस किए थे, लेकिन अभी जो हमारे पास टॉपिक है उसमें अगर अपर लिमिट और लोअर लिमिट हमारे पास सेम ना हो, ए और बी के फॉर्म में हमारे पास डिफाइन कर दिया जाए तो उसको कैसे सॉल्व किया जाए। जैसे कि ए से बी में परिभाषित हो तो अगर कोई भी फंक्शन एफ एक्स, अगला टॉपिक है इसमें, जिसमें एक्स ए से बी में परिभाषित है, तो उसके लिए Fourier series जो होगी हमारे पास वो एफ एक्स बराबर a zero plus sigma n equals to one to infinity a n cos of, इसमें परिवर्तन होगा, एक तो बन जाएगा two pi n x minus a upon b minus a plus b n sine two pi n x minus a upon b minus a. यहाँ ए एन और बी एन निकालने के लिए, ए जीरो निकालने के लिए जो सूत्र है, इसमें ए जीरो निकालने के लिए तो पार्ट बन जाएगा one upon b minus a, a to b f x d x. A n निकालने के लिए सूत्र जो होगा वो दो बटे b minus a, a to b f x into cos of two pi n x minus a upon b minus a d x, और बी एन निकालने के लिए जो सूत्र है दो बटे b minus a, a to b f x sine दो pi n x minus a बटे बी माइनस ए। इस सूत्र का उपयोग बहुत कम है, हमें सवाल कोई रेयर केस में एक आधा दिया हो तो दिया हो, और इस सूत्र का उपयोग हमारे पेपर में भी, यूनिवर्सिटी पेपर में नहीं मिलता। सिर्फ इसमें एक नंबर में सीधा सा सवाल पूछा जाता है कि यदि कोई भी फलन जो है वो ए से बी में परिभाषित हो तो उसके Fourier series और फूरियर गुणांक लिखने के सूत्र लिखिए, वो सूत्र के रूप में ये पूछा जाता है। वो इसको कहेगा समफलन है, अपने समफलन मान ही नहीं सकते क्योंकि पता है कि x की जगह माइनस एक्स रखने पर माइनस एफ ऑफ एक्स बनेगा, विषम फलन बनेगा, तो उसके अनुसार तो हम परिभाषित कर ही नहीं पाएंगे, इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। मैंने जो टॉपिक बताया उसके अनुसार देखिए, इसकी कोसाइन श्रेणी बनानी है, कोसाइन श्रेणी बनानी है और जीरो से एल तक परिभाषित है, तो नॉर्मल है कि हमें ए ज़ीरो और ए एन का मान निकालना है। F x is equal to ये जो सीरीज बनेगी a zero plus sigma n equals to one to infinite a n cos of n x, ये हमारे पास कोसाइन श्रेणी बनेगी। इस कोसाइन श्रेणी को ज्ञात करने के लिए ए ज़ीरो निकालते हैं। ए ज़ीरो का मतलब होगा one upon L integration zero to L f x d x, one upon L zero to L x d x, one upon L L square upon two, zero रखने पर जीरो ही आ जाएगा। सॉल्व करेंगे, एक एल से एक L cancel, L by two बन जाएगा। फिर ए एन निकालेंगे, वो था हमारे पास one upon two upon L zero to L f x यानी x into cos of n pi, यहाँ पे n pi x upon L था, n pi x upon L d x. इसको सॉल्व करेंगे, two upon L x as it is, cos का integration sine n pi x upon L upon n pi upon L minus first का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, सेकंड का integration sine n pi x upon L upon n pi upon L आएगा, फिर से इंटीग्रेशन करेंगे, प्लस का हो जाएगा cos of n pi x upon L upon n pi upon L का होल स्क्वायर। लिमिट आ जाएगी जीरो से एल तक। पहले एल पुट करते हैं, अगर एल पुट करेंगे, इसमें एल पुट करने पर एल से एल कैंसिल, एन पाई बचेगा और साइन एन पाई की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए ये पूरा पार्ट जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा। इसमें अगर एल पुट करेंगे कॉस ऑफ एन पाई बचेगा, कॉस ऑफ एन पाई का मतलब होगा एल स्क्वायर बटे n square pi square into minus एक की पावर एन, और जीरो रखेंगे तो ये पूरा जीरो बनेगा और माइनस में इसकी वैल्यू आ जाएगी L square upon n square pi square, ये पार्ट बचेगा ओनली। इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा, एक तो कॉमन आ रहा है two upon L into L square upon n square pi square minus एक की पावर एन माइनस एक बचेगा, एक एल से एक L cancel, two upon n square pi square, और इसके अंदर दो पार्ट बन जाएंगे, एक तो हो जाएगा जीरो यदि एन सम है और एक दो माइनस दो यदि एन विषम है।
एन की वैल्यू अगर सम और विषम है उसके अनुसार दो पार्ट में बांट देंगे। ये वैल्यू अगर इसमें पुट करें एफ एक्स में तो ये बन जाएगा एल बटे दो plus sigma n equals to one to infinite A n, A n का मान निकाला है हमने दो बटे n square pi square into दो पार्ट में है ये, इसके साथ cos n pi x upon L का मल्टीप्लाई होना है, मैं वो भी लिख रहा हूँ n pi x upon L, और फिर दो पार्ट में है जीरो यदि एन सम है और माइनस दो यदि एन विषम है। मान रखेंगे, सबसे पहले एल का मान एक रखेंगे, विषम संख्या है, विषम संख्या है तो माइनस दो लेना पड़ेगा, माइनस दो लेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का चार बटे एक का square pi square into cos of pi x बटे एल, एन का मान एक रखा है। फिर दो रखेंगे तो जीरो आएगा, तीन रखेंगे तो माइनस का आएगा, माइनस का चार बटे तीन का square pi square cos of तीन पाई एक्स बटे एल माइनस चार बटे पाँच का square pi square cos of पाँच पाई एक्स बटे एल, और इसी तरह से ये स्टेप चलते रहेंगे। इसको अगर सॉल्व कर दें तो x बराबर एल बटे दो, इसमें एक एल बच गया, यहाँ पे एल आएगा सभी स्टेप्स में, कॉमन आ रहा है माइनस का चार एल बटे पाई स्क्वायर, बाकी बच गया कॉस पाई एक्स बटे एल बटे एक का स्क्वायर प्लस कॉस तीन पाई एक्स बटे एल बटे तीन का स्क्वायर प्लस कॉस पाँच पाई एक्स बटे एल बटे पाँच का स्क्वायर, और इसी तरह से ये स्टेप चलते रहेंगे, जिसे हम Fourier series कहेंगे। क्वेश्चन जो डिफाइंड है हमारे पास, इसके अंदर f x is equal to जो फंक्शन दिया हुआ है जीरो से पाई के बीच में परिभाषित किया हुआ है, यानी हमें जीरो से पाई के बीच में इस फंक्शन को लेके चलना है। अब जीरो से पाई के बीच में अगर फंक्शन को लेंगे तो हाफ सीरीज बन गई, और साइन का मान ज्ञात करना है, इसका मतलब एफ एक्स बराबर sigma n equals to one to infinity b n sine n x को परिभाषित करना है, क्योंकि एक्स जो है वो जीरो से पाई के बीच में परिभाषित है, और अगर जीरो से पाई के बीच में परिभाषित हो उसको b n sine n x से लेके चलते हैं सीधा फूरियर हाफ सीरीज के अनुसार। बी एन का मान दो बटे pi zero to pi f x into sine n x, दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा ये जीरो से पाई बाई टू, क्योंकि जीरो से पाई बाई टू में इसकी वैल्यू जो है वो एक्स है sine n x d x, और पाई बाई टू से पाई में यहाँ पे आ जाएगा pi minus x sine n x d x, क्योंकि एफ एक्स की वैल्यू पाई बाई टू से पाई के बीच में पाई माइनस एक्स से परिभाषित है। सॉल्व करेंगे, two upon pi x as it is, sine का minus cos n x upon n minus x का differentiation one, sine n x का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन करेंगे माइनस का आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, cos n x upon n, और उसका फिर से इंटीग्रेशन करेंगे तो sine n x upon n square, limit आ जाएगी जीरो से pi by two. Two upon pi, pi minus x as it is, product rule लगा रहा हूं, साइन एन एक्स का माइनस का आ जाएगा cos n x upon n और माइनस पाई माइनस एक्स का differentiation minus one, minus minus plus हो जाएगा, लेकिन साइन का इंटीग्रेशन करेंगे फिर से माइनस आ जाएगा, minus cos n x upon n बनेगा, और फिर से एक बार इंटीग्रेशन करना है तो sine n x upon n square, limit आ जाएगी पाई बाई टू से पाई के बीच में। लिमिट पुट करो इसमें, सबसे पहले two upon pi, pi by two put करेंगे तो minus pi by two n cos of n pi by two plus sine of n pi by two upon n square plus zero रखेंगे तो जीरो, ये भी जीरो आ जाएगा तो माइनस का जीरो, क्योंकि यहाँ x zero रखेंगे और यहाँ पे x zero रखेंगे तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो आ जाएगी। इसमें टू अपॉन पाई, पहले पाई पुट करेंगे तो पाई माइनस पाई ये जीरो हो जाएगा और साइन एन पाई की वैल्यू भी जीरो होती है, और फिर पाई बाई टू पुट करेंगे तो ये प्लस का हो जाएगा, पाई में से पाई बाई टू सब्ट्रैक्ट करेंगे पाई बाई टू आ जाएगा, cos of n pi by two upon n बनेगा, और प्लस का ही क्योंकि माइनस लोअर लिमिट पुट कर रहे हैं, माइनस का साइन आना था, माइनस ऑलरेडी दिया हुआ है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा sine n pi by two upon n square. Cos n pi बटे दो का मान डिपेंड करता है, अगर एन ऑड नंबर है तो जीरो और एन इवन नंबर है तो इवन नंबर होने पर वो माइनस एक की पावर एन के रूप में परिभाषित हो जाएगा। तो वो डिपेंड कर रहा है हमारे पास कि एन की वैल्यू जो आ रही है वो ऑड आ रही है या इवन आ रही है, उसके अनुसार हम इसको अलग अलग परिभाषित कर लेंगे। बी एन को लिख लेते हैं एक बार हम, साइन की भी वैल्यूज उसी के अनुसार हमारे पास चेंज होंगी। तो ये बन जाएगा दो बटे पाई तो पूरे में से कॉमन आ रहा है, ये वैल्यू माइनस की है पाई बटे दो n cos of n pi बटे दो, और ये जो वैल्यू आ रही है वो प्लस की आ रही है, सेम वैल्यू है, कैंसिल हो जाएंगी। लेकिन ये जो दोनों वैल्यूज हैं वो सेम आ रही हैं, दोनों प्लस की हैं इसलिए जुड़ जाएंगी। यहाँ पे आ जाएगा दो बटे n square sine n pi बटे दो, इसमें बी एन बराबर बन जाएगा चार बटे pi n square sine n pi बटे दो। जिसको अगर अलग अलग मान निकालना चाहें, जैसे बी वन का मान निकालेंगे तो ये बन जाएगा चार बटे पाई साइन पाई बटे दो, जो एक होता है। मान रख रहा हूं, देख लो, एन का मान एक रखा हमने, एन का मान एक रखेंगे तो साइन पाई बटे दो बनेगा और साइन पाई बटे दो का मान एक होता है। चार बटे पाई आ गया, एन की जगह एक रखा गया। फिर बी का मान अगर दो रखते हैं तो ये बन जाएगा चार बटे चार पाई साइन पाई, क्योंकि दो से दो कैंसिल हो जाएगा और साइन पाई की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए बी टू का मान जीरो आएगा। इसी प्रकार से B four, B six, B eight इन सब का मान जीरो आएगा, क्योंकि अगर एन की जगह चार रखेंगे तो दो पाई आ जाएगा, छः रखेंगे तो तीन पाई आ जाएगा, आठ रखेंगे तो चार पाई आ जाएगा, और इन सब पर मान जो होता है वो जीरो होता है साइन का, इसलिए ये सभी मान तो क्या आएंगे जीरो। बी थ्री का मान आएगा चार बटे पाई इंटू तीन का स्क्वायर माइनस एक। बी फाइव का मान चार बटे पाई इंटू पांच का स्क्वायर प्लस एक, क्योंकि पाई बटे दो का मान एक होता है, तीन पाई बटे दो का मान माइनस एक होता है, पांच पाई बटे दो का मान प्लस एक होता है, सात पाई बटे दो का मान माइनस एक होता है। लगातार प्लस एक माइनस एक चलता जाएगा, उसके अनुसार मान बदलते जाएंगे। ये वैल्यू अगर Fourier series में रखें तो एफ एक्स बराबर बन जाएगा आपके पास ये चार बटे पाई साइन एक्स, यहां इसको अलग अलग करके लिख रहा हूं मैं, B one sine x plus B two sine two x plus B three sine three x plus B four sine four x plus B five sine five x. B one B three B five की वैल्यू आएगी, बी टू वगैरह सब जीरो हैं, इसलिए डायरेक्ट बी वन की वैल्यू चार बटे पाई साइन एक्स माइनस चार बटे तीन का स्क्वायर पाई साइन तीन एक्स प्लस चार बटे पाँच का स्क्वायर पाई साइन पाँच x minus dash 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 चलता जाएगा, जिसको हम सॉल्व करते हुए इस प्रकार से लिख सकते हैं f x is equal to चार बटे pi common sine x minus एक बटे तीन स्क्वायर साइन तीन एक्स प्लस एक बटे पाँच स्क्वायर साइन पाँच एक्स डैश डैश डैश।
हमें जो निगमन करना है, पाई स्क्वायर बटे आठ का मान निकालना है हमें, और पाई स्क्वायर बटे आठ का मान ये हमें सिद्ध करना है। इसको सिद्ध करने के लिए x की जगह पाई बटे दो रख देते हैं इस पूरे क्वेश्चन में। अगर x की जगह पाई बटे दो रखेंगे तो यहाँ एफ एक्स का मान क्या आएगा, x की जगह पाई बटे दो, चाहे कि दोनों में से किसी के भी इक्वल रख सकते हैं क्योंकि दोनों में equal to pi by two है। यहाँ पे भी पाई बटे दो आएगा और इसमें भी पाई बटे दो आएगा, यानी एफ एक्स का जो मान होगा वो पाई बटे दो होगा, बराबर चार बटे पाई। साइन पाई बटे दो का मान एक, साइन तीन पाई बटे दो का मान माइनस एक होता है इसलिए एक बटे तीन स्क्वायर, साइन पाँच पाई बटे दो का मान प्लस एक होता है इसलिए एक बटे पाँच स्क्वायर, और इसी तरह से आगे के स्टेप्स आते रहेंगे। या इसको पाई स्क्वायर बटे आठ बराबर एक प्लस एक बटे तीन स्क्वायर एक बटे पाँच स्क्वायर लिख सकते हैं, जो कि इसका निगमन है। इस प्रकार से हम Fourier series में साइन एंड कोसाइन श्रेणी को परिभाषित करेंगे।